इंडिया इस भारत शेल बी अ यूनियन ऑफ स्टेट्स ये देश के सम्विधान के अरुच्छेद एक में लिखा है ये देश की परिभाशा है कि एक राष्ट के रूप में भारत क्या है जवाब है भारत राज्यों का एक संग है सम्विधान का यही वाग कि अब एक बड़े राजनेतिक और सम्विधानिक संगर्ष के केंद्र में है ये संगर्ष है वन नेशन वन इलेक्षन यानि एक देश एक चुनाव का बहस हो रही है और लेख लिखे जा रहे हैं कि जब एक देश है तो इस देश में एक ही चुनाव क्यों ना हो, मतलब सभी राज्यों के विधान सभा चुनाओ और लोग सभा चुनाओ क्यों ना एक साथ करा दिये जाएं। एक ही चुनावी बूत में दो मशीने हो, मद्दाता एक मशीन से सांसच चुने, दूसी से विधाया है। 11 घंटे की वोटिंग और देश का प्रधान मंत्री तेह हो जाए, राज्यों के मुख्य मंत्री भी तेह हो जाए। सुनने में प्रक्रिया बहुत आसान है, तुरंत लागू करने लाइग लगती है, लेकिन इसे पूरी संजीदगी के साथ समझना होगा, साथ में परखना होगा, देश का इतिहास, ऐसी पुरानी कोश्च हैं कहां जाकर खर्च होई। आईए, इनी सब सवालों के साथ शुरू करते हैं, आज का ललन टॉप शोप, मेरा नाम है सौरब्दिवेदी वन नेशन, वन इलेक्शन की बहस देश के लिए नई नहीं है, पहले भी होती रही है, लेकिन इस समय सब तासीन भाजपा के सामने एक बड़ा एलाइंस है और उसकी ओर से विरोध के स्वर उठने लगे हैं, कैसे उठने विरोध के स्वर, इसके लिए घटना करम समझना हो 31 अगस 2023 इस दिन केंद्र सरकार ने संसत के विशेश सत्र का आवहन किया, 18 से 22 सितंबर 2023 तक ये विपक्षियों को चोकर ना करने वाली जानकारी थी, बिना किसी तयारी के उन्हें एक संसत सत्र में बैठना था, पिर इसके अगले दिन यानी 1 सितंबर 2023 को केंद्र सरकार ने वन नेशन वन एलेक्षन के लिए एक हाई लेवल कमेटी का गठन किया, कमेटी के अध्यक्षता सौपी गई पूर्व राष्टपती रामनात कोविंद को, और कोविंद के अलावा साथ लोग शामिल किये गए, कौन साथ लोग? केंद्री ग्री मंत्री आमिश शाह, पूर्व नेता विपक्ष गुलाम नभी आजाद, पंद्रवी फिनेंस कमिशन के चेर्मेन रहे एनके सिंग, लोगसभा के पूर्व सेकेर्टरी जनरल सुभाष सी कर्शयप, परिष्ट वकील हरीश सालवे, पूर चीफ विजलेंस रंजय कोठारी और कॉंग्रेस नेता, अधीर, रंजन, चौधरी जिन्होंने अपना नाम वापस ले लिया, इनकी कहानी आगे बताएंगे, आठ लोगों की इस कमिटी में कानून वा नियाय मंत्राले में सौतंतर प्रभार के राज्यमंत्री अर्जुन राम नेगवाल को स कमिटी के बाबत गजट पत्र भी जारी कर दिया गया, सदस्यों की घोष्टना के साथ जो बाते लिखी गई उन पर ध्यान देना जरूरी है, क्या कहा गया इसमें? पड़ी साथ ही आदर्श आचार संगीता के बारबार लागो होने से विकासकारियों में बाधा पहुंची, अब यहाँ पर दो अपवाद सुन लीजे, अपवाद में एक अपवाद और एक जो जिक्र है, कहा गया कि 1967 से ये चक्र टूटा, ये सही नहीं है पूरी तरह से, ये चक्र सबसे पहले टूटा 1969 में, 1959 में, उस समय केंद्र में, जवानलाल महरू के नेतरत में कॉंग्रेस की सरकार थी, कॉंग्रेस की अध्यक्ष बनी थी इंदरा गांधी, जो 11 महीने तक इस पद पर रही, और 1957 में केरल में लेफ्ट पार्टियों की सरकार बनी थी, विर मुदरीपाद इसमें बनाए गए थे, मुख्यमंतरी, लेकिन इस सरकार को आर्टिकल 356 का इस्तमाल करके, 356 का इस्तमाल करके, नेहरू सरकार ने 1969 में, 1959 में, बर्खास्त कर दिया था, जब इंद्रा अध्यक्ष थी, कॉंग्रेस की, और उसके बाद 1960 में दुबारा चुना हुए थे केरल में, जिसमें कॉंग्रेस ने और दूसे धलों साथ घष्योड करके केरल में सत्ता में बापसिक थी, तो ये राज्यों और केंद्र के चुनाओ का करम 1969 से ही तूड गया था, और बड़े पैमाने पर 1967 से तूटा, क्योंकि 1963 के चुनाओ में कई जगे सम्वित स 2005 में देखा था, बिहार में, बिहार में 2005 में दो दफा विधान सबा के चुनाओ हुए थे, परवरी में जो चुनाओ हुए थे, उसमें किसी दल को सपष्ट बहुमत नहीं था, और उसके बाद विधान सबा भंग कर दी गई थी, हाला कि राजिपाल बूटा सिंग के इस कमीशन की 170 वी रिपोर्ट का हवाला दिया गया है, ये समझते हैं, ये रिपोर्ट कहती है कि हर साल चुनाओ कराने के चक्र को रोक देना चाहिए और विधान सबा और लोगसबा चुनाओ एक साथ कराने चाहिए, रिजट की मताबिक इस कमिटी का काम होगा कि वो इस बात क की जाच और संस्तुती करें कि भारत में लोगसबा, विधान सबा, निगम और पंचायद चुनाओ एक साथ कराए जाए, ध्यान दे, केंद्र सरकार पंचायद चुनाओ तक के लिए लोगसबा और विधान सबा के साथ चुनाओ कराने की दिशा में विचार कर रही है, यान को साकार करने के लिए सरकार ने ये भी कहा है कि ये हाई लेविल कमेटी जरूरी सम्विधान संचोधनों का भी सुझाओते संचोधन की ये संस्तुती रिप्रेजेंटेशन आफ पीपल्स एक्ट 1950 और 1951 में की जाएगी ये तो हुई गजट के घोशित और देशों की बात अब इसके मुखिया की बात करते हैं रामनात कोविंद जो 2017 से 2022 तक देश के राश्वपती रहे कोविंद के नाम के एलान से पहले उसे कई वी आईपी लोग मिलने गए थे मसलन बीजेपी के राश्वपती को इस तरह की किसी कमेटी का मुखिया बनाया जाए पर विवाद कोविंद के नाम पे शुरू नहीं हुआ विवाद शुरू हुआ कमेटी का गजट जारी होने के कुछ घंटों के भीतर जब इसमें फॉरी तोर पर जो सबसे ज़्यादा मुखर है नरेद मोधी सरकार के खिलाफ ऐसे कॉंग्रेस के बंगाल से आने वाले सांसर और लोगसभा में उनके नेता अधीर रंजन चौधरी उन्होंने इस कमेटी से जब अपना नाम वापस लेने का एलान किया चौधरी ने ग्रीमंत्री हमें शाह को चिठी लिखकर नाराजगी जताई और कहा कमेटी बनाने की पूरी कारवाई आईवाश है यानि आख में धूल जोकने की तरह है खाना पूर्ती है अधीर अजन चौधरी ने ये भी कहा कि लोगसभा चौधरी के कुछी महीनों पहले सरकार का ऐसा कदम सरकार की मंशा पर सवाल उठाता है लेकिन चौधरी अकेले ऐसे नेता नहीं जिन्होंने वन नेशन वन इलेक्शन की टाइमिंग और फ्रेमवर्क पर सवाल उठाये होगे कौंग्रिस पार्टी के उनके अध्यक्ष और आजिस सभा सांसद मलीकारजुन खडगे ने एक्स जिसे पहले ट्विटर कहा जाता था उस पर एक चोटा सा आर्ट किल लिखा खडगे ने कहा सभी चुनाओं एक साथ कराने के लिए सम्विधान में कम से कम पांच संशोधन करने होंगे कौंग्रिस अध्यक्ष ने भी कहा कि साल 2014 से 2019 के बीच हुए तमाम चुनाओं के भी सरकार के 500 करोड रुपे खर्च हुए जो की सरकार के बजट का बहुत छोटा सा हिस्सा है ऐसे में पैसा बचाने का तर्क मूर्टा पूर लगता है वही अगर आदर्श आचार सहीता की वज़े से विकास कारियों में बाधा आ रही है तो उसकी समयावधी को कम किया जा सकता है या आचार सहीता की समय कुछ विकास समंधी कामों की छूट भी जा सकती है कॉंग्रेस के बाहर भी कॉंग्रेस के जो सहयोगी है उसकी इंडिया अलाइंस के उन्होंने One Nation One Election को लेकर विरोध के स्वर्जत आए DMK के अध्यक्ष, तमिलाडू के मुख्यमंतरी और सनातन धर्म को खत्म कर देना चाहिए कहने वाले उधेनिदी स्टालिन के पिता MK स्टालिन ने अपने संबोधन में कहा कि भाचपा का One Nation One Election का पुश बारत के संगीय धाचे के खिलाफ है One Nation One Election लोगतंतर की नहीं बलकि ताना शाही की रेस्पी है ये तमिलाडू के मुख्यमंतरी का बयान है मुख्यमंतरी का जिक्र कर रहा है तो अब दिल लेका रुक करते हैं और पियम मोदी को डर लगता है कि उन्हें हर साल 6 महिले में जन्ता के बीर जाकर चुनाओं का सामना करना पड़ता है राहुल गांदी ने भी एक साथ चुनाओं कराने की जुगत को देश के संगी धाचे के खिलाब करा दिया इससे पहले समाजवादी पार्टी के अध्यक्ष और यूपी के पूर्सियम अकले श्यादों ने भी किसे लेकर अपनी चिंता जाहिड की थी 2019 में नोंने कहा था कि बहुमत वाली सरकार को जन्ता से किये वादों पर काम करना चाहिए कि जो वन नेशन वन इलेक्षन हैं तमाम कई ऐसे दल हैं जो कभी इसके पक्ष में नहीं आएंगे ये बड़ी लंबी एक्सराइज है भी तो बहुमत मिलाए सरकार को और जो सरकार बहुमत पाई हो तो उसके वादे बहुत हैं क्योंकि जन्ता ने भरोसा जादा किया है उनके वादों पर भरोसा किया है मैं समस्ता हूँ पहले दिन से एक्सराइज यह हो कि वादे जो किये जन्ता में वो कैसे पूरे हो उसके लिए roadmap क्या हो और हमें उम्मीद है कि वादों पर ज्यादा काम हो और यह जो फैसले हैं वन नेशन वन इलेक्शन इस्ते तो कहीं न कहीं तमाम ऐसे दल हैं जो कभी पक्ष में नहीं आएंगे बसपस सुप्रीमो और यूपी की पूर मुख्यमंत्री मायवती ने भी वन नेशन वन इलेक्शन को लेकर अपनी नाराजगी ट्विटर के जरीये जाहिल की थी साल 2019 में उन्होंने ट्वीट किया था और कहा था किसी भी लोगतांत्रिक देश में चुनाओ कभी कोई समस्या नहीं हो सकते हैं और नहीं चुनाओ को कभी धन के व्याय अपवय से तौलना उचित हैं देश में एक देश एक चुनाओ की बात वास्तों में गरीबी, महंगाई, बेरोजगारी और बढ़ती हिंसा जैसे जोलंत राश्ट्री समस्याओं से ध्यान बाटने का प्रयास और चलावा है यानि विपक्षी इस अवदहरना के विरोध में हैं कि सारे चुनाओ एक साथ हो कयास बाजों को भी समय मिला, बात होने लगी कि अगले साल अपरेल मही में होने वाले लोगसभा चुनाओ क्या इस साल दिसंबर तक करवाई जा सकते हैं क्या उन्हें 36 गर्ण मद्यपरदेश, राजिस्थान, मिजोरम और तेलंगाना के चुनाओं के साथ तलब किया जा सकता है सरकार की माने तो ऐसी कोई योजना फिलाल नहीं है केंद्री सूचना पसान मंद्जी अन्राग ठाकोट ने इन्डेट को एक साथ बातचीत में ऐसा ही दावा किया इस सेशन में क्या होने वाला है, ये बड़ा सेशन क्यो किया जा रहा है, मुझे लगता हमें कुछ बातों का तो इंतधार करना चाहिए लेकिन वन नेशन वन इलेक्शन सरकार के एजेंडा में है या नहीं और ये आगामी स्पेशल सेशन में पेश किया जाएगा या नहीं इस पर अन्राग ठाकुर ने कुछ नहीं कहा या नहीं इस पर स्थिती थोड़ी का निफूजन वाली है लेकिन एजेंडे में है या नहीं ये सवाल प्रधान मंत्री मोधी के पुराने बयारों से साफ हो जाता है ताजा उधारन 15 अगस 2023 का है लाल के लिए से बोलते हुए प्रधान मंत्री ने कहा था आज देश पर व्यापक रूप से चर्चा चल रही है एक देश एक साथ चुनाओ ये चर्चा होनी चाहिए लोग तांत्रिक तरीके से होनी चाहिए और कभी न कभी एक भारत शिष्ट भारत का सपना साकार करने के लिए हमें और भी ऐसी चीज़ें जोड़नी होगी पिछले दिनों उर्जा के खेत्र में वन नेशन वन ग्रीड इस काम को भी हमने सफलता पूर्वक पार किया उसी प्रकार से वन नेशन वन मोबिलिटी कार्ड इस व्यवस्ता को भी हमने विक्सीत किया और आज देश में व्यापक रुप से चर्चा चल रही है एक देश एक साथ चुनाओ ये चर्चा होनी चाहिए लोग तांत्रिक तरीके से होनी चाहिए और कभी ने कभी एक भारत स्रेश्ट भारत के सपनों को साकार करने के लिए और भी ऐसी नई चीजों को हमने जोड़ना होगा प्रधानमंत्री मोदी ने अभी नहीं पहले भी कई मौकव पर एक देश एक चुनाओ पर अपनी राय जाहिर की थी लोग सभा हो विदान सभा हो या पंचाय चुना हो इनके लिए एक ही वाटर लिस्ट काम में आएं इसके लिए हमें सबसे पहले रास्ता बनाना होगा आज हरेक के लिए अलग-अलग बॉटर लिस्ट है हम क्यों खर्चा कर रहे हैं समय क्यों बर्बाद कर रहे हैं अब हरेक के लिए 18 साल से उपर ताइव हैं पहले तो उमर में फर्क था इसलिए थोड़ा वो रहा हमको जरूत नहीं है साथ यो डिजिटाइजेशन को लेकर संस सद में और कुछ विदान सवों में कुछ कोशी से हुई है लेकिन अब पूर्ण डिजिटली करने का समय आ चुका है हम बामन से लेकर कर आज तक लगातार चुनाव में रिफर्म होते ही रहे और होते रहने चाहिए और मैं मानता हूँ इसकी चर्चा भी लगातार होते रहनी चाहिए उसके अंदर खुले मन से चर्चा होनी चाहिए बंधे मन से होने की कोई जरूत नहीं है लेकिन आउट राइट ये कह देना कि एक देश एक चुनाव के हम पक्षमे नहीं है अरे चर्चा तो करो भाई ये बिंबारी से तो भुकत हो रहा चाहिए ये एक बार शापान साल में एक बार चुनाव आए महना दो महना चुनाव का उत्सव चले फिर सब ताम में लगे ये बात सब ने बताई है वन नेशन वन इलेक्षन पर आपने सरकार की हालिया दलीले सुनी बयान सुने और क्या जल्दी चुनाव हो सकते हैं इसको लेकर भी प्रतिक्रिया सुनी लेकिन इस विशे पर बात कब से शुरू हुई एक साथ देश में चुनाव 1952 से शुरू हुए थे इंदुस्तान टाइम्स अख़वार में उतकर्ष आनन ने इस परविस्तार से एक रिपोर्ट लिखी है जिसमें बताया कि कैसे साल 1976-67 से लेकर 1977 तक देश में अलग-अलग मौकों पर उन-40 बार राश्पती शासल लगाया गया और विधान सभाओं का क्रम बिगड़ा और टूटा इसलिए 1983 में केंद्री चुनावायों ने एक साथ चुनाव कराने का सोजाओ दिया वज़े वही बताई थी खर्च और सुविधा पर तब ये रिपोर्ट थंडे बस्ते में डाल दी गई थी कुछ बरसता लगभग देवर दशकता कैसा ही चलता रहा साल 1999 में इस ब रिपोर्ट में कहा था आर्टिकल 356 जो की राष्टपती शासन से जुड़ा सम विधान का नुच्छेद है और राज्यपालों की ओर से विधान सभा भंग किये जाने की वज़े से लोगसभा और विधान सभा चुनावों का चक्र भंग हुआ है जिन कारणों से लोगसभा चुनाव हो और हर राज्ये के विधान सभा चुनाव है हर साल चुनाव के चक्र को भंग करना चाहिए सभी चुनाव एक साथ कराने के समय में वापस लोटना होगा Justice Ready की अध्यक्ष्टा वाले इस कमीशन ने आगे सुझाव दिया कि ऐसा एक रात में नहीं हो सकता लेकिन चुनावी केलेंडर में कुछ परिवर्तन और समय विधान में कुछ संचोधन करके एक साथ चुनाव कराने की और बढ़ा जा सकता है कुछ विधान सभाओं को कारेकाल बढ़ाने या घटाने पर विचार क्या जा सकता है बशर्ते राजी सरकारें और पार्टिया सैमत हो लोगसभा और विधान सभाओं चुनाव साथ कराई जाएं लेकिन जब तक विधान सभाओं का गारेकाल खत ना हो जाए तब तक उसके नतीजे को गुप्त रखा जाए ये भी रेडी कमिशन की रिपोर्ट में था 1999 से अब आगे बढ़ें और आएं 2015 में इस साल एक 27 संसदी समिती ने अपनी 89 रिपोर्ट प्रस्तुत की इसमें भी कहा गया कि विधान सभा चुनाओं और लोगसभा चुनाओं साथ कराए जाएं तो खर्च बहुत कम किया जा सकता है साग्थी सेवाओं में आदर्श आचा इस में भी बारहा हो रहें चुनाओं के बारे में उन्हीं तो सुचकांकों पर बात की गई खर्च और आदर्श आचार सहीता साथ ही कहा गया कि पर्मनेंट चुनाओी मोट से बाहर आकर एक बड़ा बदला होगा जिससे सरकारों के पास अगले चुनाओं की चिंता किये व पैसों की बचत होगी सुरक्षाबलों और प्रशास्निक अमलों पर बोज कम होगा लेकिन साथ चुनाओं कराने की अरुशनसा करने से पहले राजनातिक पार्टियों और तमाम स्टेक होल्डर से समवाथ करना होगा मौजूदा समविधानिक धाचे के साथ एक साथ चुना के बाद ऑप्शन 2 तेरह राज्यों के विधान सभा चुनाओं लोक सभा चुनाओं के साथ कराए जाए और बचे हुए राज्यों और केंशासरी प्रिदेशों की चुनाओं धाई साल बात यानि जब लोक सभा का कारेकाल आधा बीता हो ऑप्शन 3 एक साल में पढ़ने वा कि ऐसा करनिकली जरूरी सम्विधान संशोधन किये जाने चाहिए कि अधिमोधी सरकार एक देश एक चुनाव की रहा पर बढ़ती है तो सम्विधान संशोधन की बात आएगी ही और संसत के पटल पर इसे रखा जाएगा पर थ्योरी से आगे चलते हैं और बातें सुनते हैं कि वो क्या कहते हैं देश के पूर्व मुख्य चुनावायोग स्भाई कुरेशी से हमने पूछा कि इस प्रक्रिया में आगे कैसे बढ़ा जा सकता है और लागू करने से क्या-क्या दिक्कतें दूर होंगी अगर यह इस पर फैसला हो ही जाए कि कराना है तो इन प्रिंस्प के लिए और सेक्यूरिटी जो अप्रेटर सब्सक्राइब बना दिया तो इस चीर कर दिया आप जाकर वोट देते हैं एक लेक्शन है तो एक मशीन पर बटन दबाते हैं तीन एलक्शन होंगे तो तीन मशीने रखे होंगे तीन जगा बटन दबा देंगे तो उतले हाँ से logistically तो it is as simple as that. एक एक चीज़ इसके में जो जो दुरूत पड़ेगी कि जो अभी जो EVM हैं वो हम recycle करते हैं यानि लोक्शाब हमें यूज कर ली वो खतम हो गया उसके बाद उसको erase करके विदान सबा में मशीन को लेकर पहुँच गया है तो लेकिन अगर जब विदान सबा लोक्शाब और पंचाज एक साथ ही हो रहा होंगे तो हम recycle मशीनों को नहीं कर पाएंगे तीनों मशीने एक मौजूज होनी चाहिए यानि तीन गुना मशीने चाहिए अभी बीत लाग अगर मशीने हैं तो पचास साथ मशीन लाग मशीन है तो अब उसको बनाने में जो टा इसको डिमोक्रिसी का ठीक करना वो इंपॉर्टन चीज है पाइदे तो एक तो मैंने ही बता है कि वह इलेक्टोरल कर्मीनियस तो यह है कि वह आप उसको एक बार कर दी जिए एक बार वोटर आके चला जाएगा लेकिन दूसरी चीज यह कि यह खर्चा बहुत होता है तीसर सब्सक्राइब इस पहले तो खर्चा इलेक्शन मैंजमेंट में तो अगर एक इलेक्शन होता है जनरल इलेक्शन ले ले लिए तो तक्रीबं 4000 करोड के करीम है यानि कानूनी कमीशन्स ने कहा है किसे लागू करना चाहिए लेकिन एक मतदाता की अधिकार भी है कमीशन ने क्या इस पर कोई सुनवाई की इस पर कोई बात की बेश जहां मतदाता की अधिकार सत्प्रयोग में रहते हैं अपनी पंचायट से लेकर अपने प्रिधार मंत्री तक वो चुनता है लगातार चुने प्रतेंदियों की रपट लेता है क्या होगा जब उसे अपने बार्शत के साथ अपने सांसत को चुनना होगा उसके खाटी छेत्री मुद्दे कितने मजबूत रहेंगे हमने राजी गांदी नैशनल यूनिवस्टी अफ लॉव पट्याला में कानूर के छात्र कार्थिके एसिंग से जो लगातार इस पर आर्टिकल लिख रहे हैं बात कि मुद्दों पे इस पे बिल्कुल खत्रा आएगा क्योंकि अगर हम एक्जांपल देखें अगर हम नैशनल इशू की बात करते हैं जैसा कि हम जानते हैं नैशनल मुद्दे और जो लोकल मुद्दे होते हैं वो बिल्कुल अलग होते हैं जैसा कि आपने बताया कि पंचायत चुनाओ लोकल मुद्दों पर लड़े जाते हैं वैसे ही विधान सभा के चुनाओ भी लोकल मुद्दों पर लड़े जाते हैं और नेशनल इशूस की अगर हम बात करें कि बाला कोट स्ट्राइक हुई या फिर ऐसे ही कोई नेशनल मुद्दे जो की रीजनल मुद्दों को दबा सकते हैं जिनकी वज़े से जिनकी वज़े से रीजनल इशूस पर ध्यान नहीं दिया जाएगा और एक और चीज़ में आपको बताना चाहूं अगर किसी डेमोक्रेसी को हेल्दी डेमोक्रेसी में मेंटेन करके रखना है तो उसमें वोटर की वोईसेस को आपको परियोडिकली सुनना पड़ेगा अगर आप एक ऐसी विवस्था बनाएंगे जिसमें कि आप हर एक पांच साल में ही वोटर्स और पॉलिटीशन की बीच में इंट्रेक्शन कराते हैं पॉलिटीशन के बीच में आपस में बातचीत हमेशा बनी रहे जो कि प्रियोडिकली चलती रहे जिससे कि वोटर्स के प्रती पॉलिटीशन से एक अकाउंटेबल तरीके से बिहेव कर सके इसके पक्ष में तरक देने वाले कह रहे हैं कि खर्च कम होगा आचार संहिता की वज़े से विकासकार नहीं रुकेंगे क्योंकि संविधान जो भारत के संविधान को जिसने भी पढ़ा है जो भी थोड़ा वह समझते हैं वे जानते हैं कि भारत का संविधान एक आत्मक है संधात्मक नहीं है संधात्मक है अमेर्का का संविधान लेकिन भारत का संविधान तो राज्यों का संध नहीं है उनिसो सेटालिस से पहले जब भारत का विवाजन नहीं हुआ था उस समय जरूर समिदान संधात्मत बनाने की बात थी उसकी कुछ चाया इस समिदान पर है लेकिन विवहार में भी और अधार्ना में भी भारत का समिदान मूलता एकात्मत समिदान है और 25 नौबर उनिस सव उन्चास को जो डाक्टर अंबेदकर ने अपने वांसण में समझाया है वो यहीं समझाया है तो यह राज्यों की जो सूची है एक समयवर्ती सूची है और एक केंद्र की सूची है जिसे संग की सूची कहा गया है लेकिन अगर यह संधात्मत समिधान होता तो राज्यों की सूची और समवर्ती सूची दोनों हमारे साथ हमारा समिधान यह केंद्र को अधिकार देता है कि राज्यों की सूची के से में वी कानून बना सकते हैं अगर उसकी जरूरत वो हो तो यह खेंद्र के विवेक पर नवर करता है या या कहना चाहिए कि नहत्रितु के विवेग परनुब्र करता है जो उस समय देश का असासन चला रहा है नहत्रितु कर रहा है अगर संघात्मत होता तो 370 को हटा करके और जमू कस्मेर को का पुनर गठन नहीं किया जा सकता है अगर संघात्मत होता तो ज़ो राज पुनर गठन आयोग बनाया पंडि जवार्लाल लैरों में वह अभायद हो जाता असम वैधानिक हो जाता है यह लेकिन उन्होंने इ睨िस सो 85 में राज पुनर गठन आयोग बनाया और उस आयोग को सारे देशने माना उस आयोग के पैसले को और राजियों का पुनरगठन गुए तो ऐसे सेकड़ उदाहंड दिये जा सकते हैं मूल बात यह है कि यह कहना कि भारत का संखे सम्मिदान की इससे अवहल ना होगी यह जो लोग भी कह रहा हैं वो सम्मिदान को न जानते हैं न हमने पढ़ा है हाँ वो नारे लगा रहा है और नारा और सम्मिदान अलग अलग कि अगर विवेकपूर तरक तलाशा जाए तो यह कहना सही होगा कि देश में चुनाव जितना कम समयले उतन सही होगा सरकारी स्कूलों और आफिस के करमचारी चुनाव ज्यूटिय में कुछ दिनों पर खपेंगे नहीं संसाधन नहीं खपेंगे सीमित संसाध्रों में बहुत सारे काम कराए जा सके लिए लेकिन अगर यह बात सही है कि पार्टिया अपनी सरकार पर संकर देखकर एक उम्मीद की बात के साथ आपको छोड़ जाते हैं छोटी सी कहानी दो वीडियो की कहानी दोनों वीडियो में एक ही संदेश है क्या अच्छा करेंगे तो अच्छा होगा पहला वीडियो यूपी के शहर मिर्जापूर से है सरकार समय समय पर जो अपने ट्रांसफर पोस्टि कि अधिकारियों के प्रती जंता का ऐसा स्ने देखकर लगता है कि कई लोग हैं जो महनत से काम कर रहे हैं महनत से याद आया आज का दूसरा वीडियो रिशब पंत एक एकसिडेंट में कार एकसिडेंट में चोटल हो गए थे उन्होंने अपना ये वीडियो आज विलीज कि ये शो बात्री